संजीव बिखचंदानी जी एक ऐसी शख्सियत है जो बिल्कुल भी तारुफ की मोहताज नहीं है। कॉर्पोरेट वर्ल्ड में शायद ही कोई होगा जो इन्हें नहीं जानता होगा। अगर आप भी जानना चाहते हैं इनके स्ट्रगल के बारे में, कैसे इन्होंने NAUKRI डॉट कॉम को स्टैब्लिश किया और ग्रो किया, तो इनके ऊपर लिखी हुई book stay hungry stay foolish, ये बुक आपको जरूर पढ़ना चाहिए, आपको काफी नॉलेज मिलेगा। इस वीडियो में दोस्तों हम info edge Naukri dot com के बारे में कंप्लीट फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और ये देखेंगे फंडामेंटल एनालिसिस के थ्रू कि क्यों ये स्टॉक एक मल्टीबैगर पोटेंशियल रखता है, और टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से छह पॉइंट हम डिस्कस करेंगे और ये मैं आपको बताऊंगा कि क्यों ये स्टॉक ये प्राइस पे बेस्ट है और कल ही मैं इसको बाय करने वाला हूं। ये पूरी एनालिसिस दोस्तों इस वीडियो में करने वाले, वीडियो को पूरा देखिए, आपके नॉलेज में जरूर इजाफा होगा। Hello friends, I am Farhan Meer, welcome back to our channel. तो आगे बढ़ने के पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसे आप जरूर ज्वाइन कीजिए। वहां पे काफी सारी चीजें, ट्रेड्स, मार्केट व्यू वगैरह मैं शेयर करता रहता हूँ, जिससे आपकी लर्निंग और अर्निंग हमेशा बढ़ती रहेगी। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले नाइनटीन नाइंटीज़ में जब संजीव बिखचंदानी जी अपने ऑफिस में काम कर रहे थे, तब उन्होंने अपने एक कलीग्स का एक यूनिक बिहेवियर ऑब्जर्व किया। उन्होंने ये देखा कि लोग बिजनेस मैगजीन खरीदते हैं और उन बिजनेस मैगजीन को न्यूज के लिए बिल्कुल यूज नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ नौकरी के लिए यूज करते हैं, या तो नौकरी सर्च करने के लिए या तो ये देखने के लिए कि उनके प्रोफाइल के हिसाब से उन्हें क्या बेटर, और अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। तो इस यूनिक बिहेवियर को जब उन्होंने देखा कि इसमें कितना स्कोप है, तो इस बिजनेस को वो ऑनलाइन लेके गए और उन्होंने बेसिकली नौकरी डॉट कॉम का इन्वेंशन किया, आविष्कार किया 1995 में। तो सबसे पहले इन्होंने नौकरी डॉट कॉम स्टार्ट किया। उसके बाद इन्होंने देखा कि नौकरी के बाद जो सेकंड मोस्ट सर्चेबल थिंग है वो है छोकरी, मतलब शादी। तो इसलिए 1998 में इन्होंने जीवन साथी को शुरू किया। उसके बाद देखा नौकरी हो गई, छोकरी हो गई, अब क्या चाहिए, तो आप चाहिए मकान। तो 2005 में इन्होंने 99 एकर्स डॉट कॉम को स्टैब्लिश किया और क्या चाहिए, एजुकेशन। 2008 में इन्होंने शिक्षा डॉट कॉम को स्टार्ट किया। तो मतलब आप देखोगे कि मॉडर्न डे में जो कुछ भी चाहिए, नौकरी, छोकरी, मकान, एजुकेशन, हर चीज info edge आपको प्रोवाइड करता है। तो अगर इसके थोड़े से इसके फंडामेंटल्स के बारे में हम बात करेंगे तो आप देख सकते हो कि इसका जो मार्केट कैप है वो 70,000 करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है। इसमें आप देखोगे कि इनका जो मेन जो बिजनेस है वो है नौकरी डॉट कॉम। नौकरी डॉट कॉम का 80% शेयर है, मार्केट शेयर है। अब मार्केट शेयर का मतलब है कि अगर 100 लोग ऑनलाइन नौकरी सर्च करते हैं तो 80 लोग नौकरी डॉट कॉम के थ्रू यूज, के थ्रू सर्च करते हैं। तो नौकरी डॉट कॉम अस्सी परसेंट इनको रेवेन्यू अस्सी परसेंट इसका मार्केट शेयर है। उसके बाद आप देख सकते हो कि जो रियल स्टेट है उसमें 99 एकर्स डॉट कॉम का 55% मार्केट शेयर है। और ये जो जीवन साथी है ऑनलाइन मैट्रिमोनी साइट्स में 13% मार्केट शेयर रखता है। तो ये बिजनेसेस है। और जो चौथा बिजनेस है वो शिक्षा डॉट कॉम। शिक्षा डॉट कॉम से बहुत ज्यादा इनको रेवेन्यू नहीं आता है, उन, वो तो जस्ट एक अभी बोल सकते हो आप स्टार्टअप ही है। अब ये जो तीन बिजनेस है, अब infoedge में आप देखिए कि आजकल सबसे ज्यादा लोगों में क्या रिक्वायरमेंट है, सबसे ज्यादा लोगों में रिक्वायरमेंट है जॉब की, NAUKRI डॉट कॉम की। इसके लिए बहुत अच्छा फ्यूचर में ग्रो कर सकता है। उसके बाद आप देखोगे ये जो मैट्रिमोनियल साइड है जीवन साथी, इसको भी बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाला है, बिकॉज पिछले एक डेढ़ साल से दो साल से कोविड की वजह से बहुत सारी शादियां नहीं हुई, बहुत सारी शादियां आगे पोस्टपोन्ड हो गई, तो इसका डायरेक्ट बेनिफिशियरी जीवन साथी डॉट कॉम बन, बन सकता है। और जो पिछले 8-10 साल से जो रियल स्टेट में एक जो बोल सकते हो रिसेशन चल रहा था, रियल स्टेट सेक्टर कहीं ना कहीं अपने रिसेशन से बाहर आता हुआ दिख रहा है, तो इसका बिगेस्ट बेनिफिशियरी हो सकता है 99 एकर्स डॉट कॉम। अगर आप इसका रेवेन्यू देखोगे तो ज्यादातर रेवेन्यू जो 70% जो इसका रेवेन्यू है वो आप क्लियरली देख सकते हो कि रिक्रूटमेंट सर्विस से आता है। उसके बाद फिफ्टीन परसेंट इसका रियल एस्टेट से आता है और थर्टीन फोर्टीन परसेंट अदर्स, मतलब आप बोल सकते हो इसमें जीवन साथी डॉट कॉम या फिर शिक्षा डॉट कॉम, इससे इसका रेवेन्यू आता है। अब इसमें भी सेवेंटी परसेंट में जो रिक्रूटमेंट सोल्यूशन आता है उसका ब्रेकअप भी यहाँ पे दिया गया है कि कैसे ये लोग NAUKRI डॉट कॉम के थ्रू अपना बिजनेस करते हैं, तो ये आप कंप्लीटली यहाँ पे देख सकते हो। इसके बाद अगर आप देखोगे इसके जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट अगर आप देखोगे तो इनका सेल्स पिछले कई सालों से कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है। 2013 में जो इनका सेल्स चार सौ सैंतीस करोड़ का था वो अब चल के एक हजार करोड़ के आसपास हो गया। और इसी तरीके से आप नेट प्रॉफिट भी देख सकते हो, इनका नेट प्रॉफिट भी बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है। एंड इन फैक्ट ये ऐसा स्टॉक है जिसमें अगर आप एफ I S देखोगे तो एक अच्छी खासी तगड़ी होल्डिंग रखते हैं, 37% के आसपास इसमें एफ I S holding रखते हैं। तो ये तो हो गया info edge के रेवेन्यू और बिजनेस मॉडल के बारे में, मतलब इनका जो मेन बिजनेस है वो बहुत ही सॉलिड बिजनेस है। लेकिन मुझे ये तो ठीक है अपनी जगह, जो दूसरा फैक्टर है इसकी वजह से ये स्टॉक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है, और वो है इनका invesment करने का तरीका। ये जिस तरीके से स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करते हैं, ये चीज दोस्तों मुझे बहुत ही ज्यादा अट्रैक्ट करता है। अगर कुछ मैं एग्जांपल दूं तो इनके जो invesment है वो है ZOMATO में, POLICYBAZAAR में, और ऐसे बहुत सारे जो नए स्टार्टअप्स हैं उनमें इन्वेस्ट करते हैं। ZOMATO में दोस्तों इन्होंने 18% स्टेक खरीदा था, 18% स्टेक ZOMATO में खरीदा था। आप जान के दंग रह जाओगे कितने रुपए में खरीदा था, 50 करोड़ में। वो जो 18% 50 करोड़ में खरीदा था, आज उसकी वैल्यू है 15,000 करोड़।
पचास करोड़ बन गए पंद्रह हजार करोड़। POLICYBAZAAR में इन्होंने करीब करीब बीस करोड़ में तेरह परसेंट खरीदा था हिस्सा, जिसकी वैल्यू आज सात हजार करोड़ है। इसका मतलब है अगर आप इनका ZOMATO और जो POLICYBAZAAR है ये invesment ही मिलाओगे तो करीब करीब आप बोल सकते हो थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ के आसपास हो जाता है। और आज के दौर में जो info edge है, NAUKRI डॉट कॉम है, उसकी मार्केट कैप है सत्तर हजार करोड़। इस सत्तर हजार करोड़ में से तैंतीस करोड़ तो इनके ऑलरेडी invesment है ZOMATO और POLICYBAZAAR में। तो अगर आप ये मानते हो कि फ्यूचर में ZOMATO यहाँ से फाइव एक्स हो जाएगा, अज्यूम कर रहे हैं, अगर फाइव एक्स हो जाएगा तो सिर्फ अगर ZOMATO फाइव एक्स हो जाता है तो जितनी होल्डिंग ZOMATO की NAUKRI के पास है, info edge के पास है, वो करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन की उतनी हो जाएगी। ZOMATO में फिलहाल इनका जो पंद्रह हजार करोड़ का इनका होल्डिंग है, अगर वो पांच गुना हो गया तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ जितनी NAUKRI, NAUKRI की पूरी मार्केट कैप है। यही नहीं दोस्तों, देखिए जनरली हम ये सुनते हैं कि बहुत बड़ा पैसा तब बनता है जब आप छोटी कंपनियों में इन्वेस्ट करो और वो कंपनियां बहुत बड़ी बन जाए। तो ये जनरली होगा कैसे? अब हम और आप जैसे जो रिटेल इन्वेस्टर हैं, इनको तो इतनी इंफॉर्मेशन अवेलेबल ही नहीं है कि कौन सा स्टार्टअप अच्छा करेगा, आ, कौन सा अच्छा नहीं करेगा। प्लस अगर आपको इन स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करना है तो एक बहुत बड़ा कॉर्पस लगने वाला है, बहुत बड़ा अमाउंट लगने वाला है, जो करोड़ों में, जो हम और आप तो लगा ही नहीं सकते। तो इसके लिए दोस्तों अगर आप डायरेक्ट नहीं लगा सकते तो ऐसे नाम जो इस मार्केट के बहुत बड़े दिग्गज हैं, सं-, संजीव बिखचंदानी जी, इनके थ्रू आप ये काम जरूर कर सकते हो। संजीव बिखचंदानी दोस्तों इसी चीज के लिए जाने जाते हैं कि स्टार्टअप्स को ढूंढते हैं, उस पर अच्छी सी रिसर्च करते हैं, छोटे आइडिया पे पैसा लगाते हैं और उनको बड़ा करते हैं। तो ये काम संजीव बिखचंदानी कर सक-, करते हैं। अगर आज के दौर में आप देखोगे तो 23 स्टार्टअप्स में, 23 स्टार्टअप्स में info edge का invesment है, जिसमें से दो ZOMATO और POLICYBAZAAR भी है, 23 स्टार्टअप्स में। और उसमें भी बारह, अ, पंद्रह स्टार्टअप तो इन्होंने, अ, लास्ट एक साल में 15 स्टार्टअप में इन्वेस्ट किया है, 1200 करोड़। 1200 करोड़ उन्हें, उन्होंने लास्ट ईयर में ही 15 स्टार्टअप में, अ, इन्वेस्ट, invesment किया है। तो आप सोच सकते हो कि ZOMATO ने जो लेवल की वैल्यू अनलॉकिंग की है, अब ये जो थर्ट-, 23 स्टार्टअप्स हैं, अगर ये स्टार्टअप्स कहीं चल के आगे चल के अगर यूनिकॉर्न बन गए तो क्या लेवल की वैल्यू अनलॉकिंग हो सकती है info edge में। तो बेसिकली info edge मतलब आप बोल सकते हो कि ये स्टार्टअप का म्यूचुअल फंड है। अगर आपको स्टार्टअप में, बहुत सारे स्टार्टअप्स में invesment करना है तो आप info edge में कीजिए। अब इसमें बहुत सारे स्टार्टअप ऐसे भी होंगे जो फेल हो जाएंगे, लेकिन जो चलेंगे, 50 करोड़ का ZOMATO 15,000 करोड़ हो गया। तो ये दोस्तों एक ऐसा है ना, इसमें रिस्क भी है। बहुत सारे जो ट्रेडिशनल इन्वेस्टर हैं, जैसे वॉरेन बफेट हो गया और राकेश झुनझुनवाला हो गया, जिनको हम जानते हैं, वो कंपनी की पूरी बैलेंस शीट को एनालाइज करते हैं और और उसके बाद प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट देखते हैं, कैश फ्लोज देखते हैं, ये सब के हिसाब से इन्वेस्ट करते हैं। बट ये जो बिजनेस है ये थोड़ा अलग टाइप का बिजनेस है। यहाँ पे जो भी इनके पास रेवेन्यू आता है इसको नया स्टार्टअप में डालते हैं। तो अगर आप इसको कंपेयर करना चाहोगे एग्जिस्टिंग कंपनियां जो Stock Market में है, तो मेरे ख्याल से ऐसी कोई भी कंपनी अभी लिस्टेड नहीं है। तो ये कंपनियां ऐसी है ना जिसमें आपको बहुत सारे फ्लक्चुएशन दिखेंगे, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, क्योंकि स्पेकुलेशन बहुत सारे होंगे। अब कोई स्टार्टअप चल गया तो इसकी वजह से इनके प्राइस में बहुत मूवमेंट आएगा, कोई स्टार्टअप फेल हो गया तो गिर जाएगा। लेकिन मेरे ख्याल से over a period of time अगर आप एक एग्रेसिव इन्वेस्टर हो तो ये तो भैया आपके पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। सत्तर हजार में करोड़ में आपको कंपनी मिल रही है जिसमें से बाईस तेईस हजार करोड़ तो ZOMATO और POLICYBAZAAR की ही है। इसके अलावा इक्कीस और स्टार्टअप्स, और ये छोड़ दो तो भैया उनका खुद का जो बिजनेस है, जो बेसिकली देखा जाए ना तो कैश फ्लो मशीन है। NAUKRI dot com, Jeevan Saathi dot com, सोचिए ना, हर हर इंसान आजकल ऑनलाइन ही NAUKRI सर्च करता है, ऑनलाइन ही शादी करता है, ऑनलाइन ही घर देखता है, ऑनलाइन ही पढ़ाई कर रहा है। बायजूस बायजूस की वजह से ये जो ऑनलाइन पोर्टल है जीवन साथी डॉट कॉम को, शिक्षा डॉट कॉम में भी कितनी ग्रोथ होने वाली है। तो basically it's a complete package जो आपके पोर्टफोलियो में मेरे ख्याल से होना ही चाहिए। तो ये तो हो गया फंडामेंटल एनालिसिस। अब टेक्निकल एनालिसिस में भी दोस्तों आपको बहुत बहुत मजा आएगा और बहुत सारी आपको यूनिक चीजें देखने को मिलेगी। तो अगर मैं टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से इसके चार्ट की स्टडी हम करेंगे तो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि ये जो स्टॉक जो लिस्ट हुआ था, ये स्टॉक एक्चुअली 2006 में लिस्ट हुआ था। तो आप देख सकते हो 2006 में ये स्टॉक सौ रुपए के आसपास लिस्ट हुआ था और सौ रुपए का स्टॉक आज 5500 है। इसका मतलब है साढ़े पांच हजार गुना रिटर्न मिला इसमें। बट अभी भी ये स्टॉक एक मल्टीबैगर पोटेंशियल रखता है। अब मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, छह रीजन मैं आपको दूंगा जिसकी वजह से info edge का स्टॉक ये लेवल पे बेस्ट पाए। देखिए चीजें तो बहुत अच्छी होती है लेकिन सही प्राइस होना भी जरूरी है। तो क्यों सही प्राइस है ये हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके लिए हम लोग इसके डेली चार्ट पे चलते हैं। सबसे पहले आप देखिए कि अगर आप टॉप से देखते हो info edge, ये लेवल से अगर आप देखते हो तो आप देख सकते हो क्लियरली 28% की गिरावट आपको मिल रही है। कोई एक अच्छा स्टॉक या अच्छी कंपनी 28% गिरावट पे मिल रही है तो ये बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है। ये तो एक पहली चीज हो गई। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट पे आप देख सकते हो टेक्निकल के हिसाब से इस बहुत बड़े गिरावट के बाद आपको एक बुलिश एंगल्फिंग कैंडल मिल रही है जो कि बहुत ही पॉजिटिव कैंडल है। दो पॉइंट हो गए। थर्ड पॉइंट हम देखते हैं कि ये जो बुलिश एंगल्फिंग कैंडल है ये आपको सपोर्ट के आसपास मिल रही है। ये जो एरिया था आप क्लियर देख सकते हो इसका पिछला सपोर्ट है, तो ये थर्ड पॉजिटिव पॉइंट है इसके लिए। अब इसके अलावा अगर आप देखते हो कि ये जो गिरावट हुई है, यहां से मैं अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाऊं तो आप देख सकते हो ये गिरावट करीब करीब 62% के आसपास थमी है। ये फोर्थ पॉजिटिव पॉइंट है इसके लिए।
अब अगर फिफ्थ पॉइंट आप देखते हो तो यहाँ पे मैं आपको एक इंडिकेटर लगा के बता देता हूँ आरएसआई। आरएसआई भी आप देख सकते हो यहाँ पे कि आरएसआई इसकी पॉजिटिव हो चुकी है। देखिए जो 30 के नीचे गई थी, अब जस्ट आरएसआई इसकी स्ट्रेंथ पकड़ रही है। तो 30 के ऊपर जब भी आरएसआई आती है तो इसका क्लियर मतलब होता है कि यहाँ से प्राइस स्ट्रेंथ पकड़ सकता है। ये हो गए पाँच पॉइंट। और अगर मैं छठा पॉइंट आपको बताऊँ तो यहाँ पे मैं आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लगा के बताता हूँ, और ये जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो 200 दिन का हम लगाते हैं। तो आप देख सकते हो 200 दिन के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट ले रहा है। इसके पहले भी 200 दिन के मूविंग एवरेज पे इसने सपोर्ट लिया था। लास्ट टाइम जब 200 दिन के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया था तो ये प्राइस थी 4200 और उसके बाद इसने हाई मारा ऑलमोस्ट डबल, या आप बोल सकते हो 70-80% का गेन तो पक्का है। उसके बाद 200 दिन पे वापस आया हुआ है। तो मेरे ख्याल से ये एक परफेक्ट एंट्री है जो आपको ये स्टॉक को आप ट्रेडिंग के लिए तो बिल्कुल ले सकते हो, बट मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे ये सब स्टॉक्स को आपको ट्रेडिंग के लिए लेना ही नहीं चाहिए। ये ऐसे स्टॉक्स है जो आपको वेल्थ क्रिएट करके दे सकते हैं, आपको बहुत बड़ा पैसा बना सकते हैं। अगर आप इससे ज्यादा नीचे गिरा, अज्यूम करते गिरा, तो भी आप सेफ तो हो। आपने कम से कम 8000 के लेवल पे तो नहीं लिया, 7000 के लेवल पे एकदम बॉटम पे आप स्टॉक ले रहे हो। मेरे ख्याल से एक बेस्ट बाय है ये स्टॉक के लिए ये प्राइस, और कल ही ये स्टॉक मैं लेने वाला हूं अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में। So that's it for this video. अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसे बहुत सारे वीडियो दोस्तों मैं अपने चैनल पे भी डालता रहता हूँ। कल ही हमने दो तीन दिन पहले हमने ऐसी एनालिसिस सीडीएसएल के बारे में किया है, वहां पे मैंने क्लियर बताया सीडीएसएल क्यों एक फाइव एक्स होने का पोटेंशियल है, और भी बहुत सारे वीडियोस मैं शेयर करता रहता हूं। तो अगर आप ये सब इंफॉर्मेशन चा, चा, चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि तब भी वीडियो डालूं तो आपको, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। So that's it for this video. Keep learning, keep investing, stay happy. All the best for stock market journey. Take care, bye bye.